वेलकम टू सुमन हाउस पाइप आज हम करेंगे सलवार की कटिंग बहुत एजी तरीके से ज्यादा कपड़ा बिना वेश्ट करें एक कट में सलवार की कटिंग हो जाएगी तो देखी कपड़ा दो मीटर लिया है दो मीटर में ही मिनी पटियाला सलवार बन जाएगी कपड़ इस तरीके से दो फोल्ड में फोल्ड कर लेंगे कपड़े में कोई सलवट नहीं होनी चाहिए देखिए दो फोल्ड में कपड़ा फोल्ड कर लिया है कपड़ा इकवल कर लेना है देखिए इस तरीके से कपड़ा फोल्ड करेंगे देखिए जैसे आपको आपकी मोरी चाहिए आपको 6-6 इंच की मोरी चाहिए तो उसमें एक इंच प्लस कर लेंगे हो तो हो जाएगा सेवन इंच तो एक इंच एक्स एक्स्रा लेना है ज्यादा कपड़ा एक्स्रा नहीं लेना है देखी इस तरेका से आप देख लीज़ी देख़े में हमने और देखी इस निशान को एकवल कर लेंगे यह फाल तुक्ड लेंगे अभी हमने निशान लगा दियाए अब 10 इंच केulla इस कि इस साइत निशान लगा देंगे तो निशानों को इस तरहते से इसार जोइंट कर देंगे देखिए मार्किंग करके दोन इंशान जोइंट कर देंगे आप कटिंग करेंगे देखिए फालतु कटिंग करेंगे देखिए अब एक बार देखिए आप कटिंग भी देख लीजी देखिए इस तरह के से कटिंग करनी है देखिए यहां पर एक मार्किंग कर लेते हैं और यह कट करके हटा देंगे फाल्तों कप्ड़ा है आप कटिंग करेंगे देखिए यह बहुत हीजी तरीका सलवार कटिंग करने का जादा कप्ड़ा वेश्ट नहीं होता है और जादा कट भी नहीं आते हैं सलवार में सिर्फ दोगाटें देखिए एक साइट तो जुड़ा हुआ है पाट और कलियां और एक साइट हम जोइंट करेंगे एक बार आपको दिखा देते हैं कि कैसे सलवार की देखिए इस तरह से स्टीच करनी देखिए पाट और कलियां एक साइट की जोइंट है और एक साइट कलियों को जोइंट कर देंगे पाट के साथ देखिए आप देख सकत गार यह मैं प्रलवार की लंबाई सोबार की बैल की लंबाई लेंगे 7 अंच पांच तयए बैल्ड ट्यार Пेल्ड मिल जाए हमें 5 ऑस Videos चुड़ाए लेते हैं 20 है और देखियी कट कर देते हैं तो इंच एक्ष्ट्रा लेना है बैल्ड में नेफे के लिए तो बैल्ड की कटिंग